आदाब दोस्तों, मैं हूँ Shahzad Alam Barni, आप देख रहे हैं The Barni Show. आज हम अपने शो में जो मुद्दा लेकर के आए हैं वो मुद्दा है कि भारत के अंदर कोरोना संक्रमण की संख्या एक लाख के पार पहुँच चुकी है। देश के अंदर अभी तक एक लाख दो सौ तिरानवे केसेस कोरोना के पाए गए हैं, जिसमें से उनतालीस हज़ार दो सौ छः केसेस ठीक हो चुके हैं। आंकड़ों पर अगर नज़र डालें तो पिछले 24 घंटे में 5000 से ज़्यादा केसेस अभी तक कोरोना के संक्रमण के पाए गए, जो अभी तक की सबसे ज़्यादा संख्या है किसी भी 24 घंटे के अंदर। देश के अंदर लगातार कोरोना के संक्रमण का शिकार भी लोग होते जा रहे हैं, मौतें भी काफ़ी हो रही हैं अभी तक। टोटल डेथ अभी तक 3155 डेथ हो चुकी हैं और एक ही दिन में आज 130 डेथ अभी तक हो चुकी हैं इस मामले में। लेकिन उस सब के बावजूद अभी भी जो एक्टिव केसेस हैं, यानी कि जो संक्रमित लोग हैं अभी भी देश के अंदर, वो एक बड़ी तादाद है। सत्तावन हज़ार नौ सौ छब्बीस केसेस ऐसे हैं जो अभी भी एक्टिव पेशेंट्स हैं, यानी कि जो कोरोना के संक्रमण का शिकार हैं। हालाँकि बहुत सारे ऐसे लोग भी हो सकते हैं जो अभी भी संक्रमण का शिकार हों और जिनका पता नहीं हो, क्योंकि अभी सिर्फ देश के अंदर कुल मिलाकर के 23 लाख लोगों की ही जांच हो पाई है। कहाँ 135 करोड़ लोग देश के अंदर हैं और उसमें से सिर्फ 23 लाख लोगों की अभी तक जांच हो पाई है, जिसमें से 1 लाख लोग कोरोना के संक्रमण का शिकार पाए गए। तो एक बड़ी तादाद इसे आप कह सकते हैं, करीब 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 पाँच प्रतिशत के आंकड़ा आ रहा है कि जितने टेस्ट हो रहे हैं पाँच परसेंट जो है वो कोरोना के संक्रमण का शिकार पाए जा रहे हैं। महाराष्ट्र में अभी तक सबसे ज़्यादा केसेस पाए गए हैं और वो केसेस हैं पैंतीस हज़ार छियासी केसेस महाराष्ट्र के अंदर अभी तक पाए गए, जिसमें बारह सौ उनचास लोगों की डेथ हो चुकी है। गुजरात के अंदर 11,760 केसेस अभी तक पाए गए हैं, जिसमें से छह सौ चौरानवे लोगों की डेथ हो चुकी है। तमिलनाडु के अंदर भी 11,760 केसेस अभी तक पाँच पाए गए, जिसमें बयासी लोगों की डेथ हो चुकी है। दिल्ली के अंदर दस हज़ार चौवन केसेस हैं, जिसमें से 160 लोगों की डेथ हो चुकी है। राजस्थान के अंदर 5,507 केसेस हैं, जबकि 138 लोगों की वहां पर जान जा चुकी है। मध्य प्रदेश के अंदर 5,236 केसेस हैं, दो सौ बावन लोगों की अभी तक जान जा चुकी है। उत्तर प्रदेश के अंदर 4,607 केसेस हैं, 118 लोगों की अभी तक जान जा चुकी है। आंध्र प्रदेश के अंदर 2,432 केसेस हैं, 50 लोगों की जान जा चुकी है। वेस्ट बंगाल के अंदर 2825 केसेस हैं टोटल, 244 लोगों की जान वहां पर जा चुकी है। पंजाब के अंदर 1980 केसेस हैं, 37 लोगों की जान गई है। तेलंगाना के अंदर 1511 केसेस हैं, 34 लोगों की जान गई है। जम्मू कश्मीर के अंदर बारह सौ नवासी केसेस हैं, 15 लोगों की अभी तक जान गई है। कर्नाटका के अंदर 1246 केसेस हैं, सैंतीस लोग अभी तक मौत का शिकार हो चुके हैं। इसके अलावा हरियाणा में 928 केसेस हैं, 14 लोगों की जान गई है। केरला के अंदर सौ छः सौ इकतीस केसेज हैं, अभी तक चार लोगों की जान गई है। बिहार के अंदर चौदह सौ तेईस केसेज हैं, नौ लोगों की जान गई है। उड़ीसा के अंदर सात सौ आठ सौ छिहत्तर केसेज हैं, चार लोगों की अभी तक जान गई है। चंडीगढ़ के अंदर एक सौ छियानवे केसेज हैं, तीन लोगों की जान गई है। झारखंड के अंदर 228 केसेज हैं, तीन लोगों की जान गई है। त्रिपुरा के अंदर एक सौ पैंसठ केसेज हैं, कोई जान अभी तक वहां पर नहीं गई है। उत्तराखंड के अंदर छियानवे केसेज हैं टोटल, एक व्यक्ति की जान गई है। आसाम के अंदर 107 केसेज हैं टोटल, तीन लोगों की जान गई है। छत्तीसगढ़ के अंदर एक सौ तिरानवे केसेज हैं, कोई जान अभी तक वहां पर नहीं गई है किसी की। हिमाचल प्रदेश के अंदर तीन लोगों की जान जा चुकी है, टोटल केसेस छियासी हैं। और गोवा में दोबारा से संख्या एकदम से बढ़ गई है, इकतीस पर पहुंच गई है, अभी तक कोई जान वहां पर नहीं गई है। ये एक बड़ा आंकड़ा है अलग-अलग प्रदेशों का देखा जाए तो। लेकिन लगातार चौथा लॉकडाउन देश के अंदर शुरू हो चुका है। आज से गाइडलाइन जारी कर दिए गए हैं। तीन लॉकडाउन पहले देश झेल चुका है। मजदूर सड़कों पर बेरोजगार, बदहाल और भूखा घूम रहा है, नंगे पैर है, चप्पल पहनने तक के लिए है नहीं। देश में तीन लॉकडाउन पूरे होने के बावजूद भी सरकार मात्र तेईस लाख टेस्ट ही कर पाई। एक तरफ सरकार का ये दावा था कि 21 दिन के अंदर सर्किल, एक कोरोना का सर्किल होता है, इसलिए लॉकडाउन किया जा रहा है ताकि इस लॉकडाउन के दौरान सभी की जांच की जा सके और पता चल सके कहां पे कोरोना का संक्रमण है और कहां पर नहीं है। लेकिन 135 करोड़ की आबादी वाले देश में सरकार तीन लॉकडाउन के दौरान मात्र 23 लाख लोगों की ही जांच कर पाई। ये अपने आप में एक बड़ा सवाल है। क्या आपको लगता है कि क्या सरकार कोरोना को रोकने और कोरोना से लड़ने में समर्थ है? क्या इस काबिल है कि वो कोरोना के इस संकट से अपने आप को, अपने देश को, देश की जनता को उभार पाएगी या नहीं? ये सबसे बड़ा सवाल है। आप इस बारे में क्या सोचते हैं, अपनी राय ज़रूर बताएं। वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स है, उस कमेंट बॉक्स में जाएं, जाकर के अपनी राय में ज़रूर बताएं। आज के इस एपिसोड में इतना ही। हमारी आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आप हमें सोशल मीडिया पर यानी कि इंस्टा, Twitter और Facebook पर फॉलो करने के लिए वीडियो के नीचे जो लिंक्स दिए हुए हैं उन लिंक्स पर जाकर के आप हमें सोशल मीडिया पर फॉलो कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।